नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं Akshay Kumar की selfie movie के नौवें दिन के Box office collection के बारे में और इसी के साथ चर्चा करेंगे इस Movie ने वर्ल्ड वाइड कितना collection कर लिया है। तो चलिए दोस्तों, बगैर किसी देरी के video करते स्टार्ट। मैं हूं आपका साथी रोहित त्रिपाठी। देखा जाए दोस्तों तो selfie movie बहुत बड़ी फ्लॉप Movie साबित हो गई है Akshay Kumar की। इस Movie ने अपने नौवें दिन मात्र 50 लाख रुपए का Box office collection किया है और इसका जो टोटल Box office collection है वो हो चुका है लमसम 15 करोड़ के लगभग। वहीं अगर हम इसके ग्रॉस collection के बारे में बात करें तो इस Movie ने ऑल ओवर इंडिया कमाए हैं 17 करोड़ रुपए के लगभग। और वहीं अगर हम इसके वर्ल्ड वाइड collection की बात करें तो इस Movie ने कमाए हैं 21 करोड़ रुपए के लगभग। और वहीं देखा जाए तो Akshay Kumar की ये भी Movie फ्लॉप साबित हो गई। देखा जाए तो सन 2022 के बाद सन 2023 में माना जा रहा था कि Akshay Kumar शायद सेल्फी से कमबैक करें, लेकिन दोस्तों ऐसा कुछ हुआ नहीं। Selfie movie भी बुरी तरीके से फ्लॉप हो गई। अब जो मेरा मानना है वो ये मानना है शायद अब उनकी Movie बड़े मियाँ छोटे मियाँ भी कहीं फ्लॉप ना हो जाए। अगर मुझे अब उनकी कोई सबसे बड़ी Movie लग रही है तो वो लग रही है हेरा फेरी 3 दोस्तों। और वहीं मैं आपको बता दूं Emraan Hashmi के बारे में तो Emraan Hashmi का भी हाल Akshay Kumar जैसा ही है। Emraan Hashmi की काफ़ी समय से कोई भी Movie हिट नहीं हो रही है और बैक टू बैक फ्लॉप साबित हो रही है। तो Emraan Hashmi को भी लगा था इस Movie से शायद मेरी नैया पार हो जाए, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं और selfie movie भी फ्लॉप हो गई। अब Emraan Hashmi के पास सिर्फ एक ही चारा है। आप तो समझ ही गए होंगे मैं किस Movie के बारे में बात कर रहा हूँ। मैं बात कर रहा हूँ सलमान खान की Movie टाइगर 3 के बारे में। अगर टाइगर 3 Movie ही ऐसी Movie बची है जो Emraan Hashmi की डूबती भई नैया को किनारे लगा सकती है। तो दोस्तों आपकी क्या राय है, क्या टाइगर 3 Movie से Emraan Hashmi की नैया पार लगेगी कि नहीं? कमेंट में हमें ज़रूर बताएं। हम आपके लिए ऐसी video बनाते रहेंगे। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।